नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS prep पर। आज की तारीख है 24 JANUARY 2020 और हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज का करंट अफेयर। आज का करंट अफेयर देखने से पहले एक सुविचार हम देखते हैं। आज का सुविचार है, दुनिया की हर परेशानी आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देगी। अगर आपने सोच लिया है कि ये काम हमको करना है और हिम्मत आपने बांध ली है तो कोई भी परेशानी आपको रोक नहीं सकती। आप वो कार्य कर सकते हैं, बस हिम्मत बांधे रखिए। ये जो करंट अफेयर हम डिस्कस करते हैं यूपीएससी, यूपीपीएससी और सभी स्टेट एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होता है और साथ में कोई भी परीक्षा आप दे रहे हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर जो करंट अफेयर हम डिस्कस करते हैं वो डिटेल में होता है। बस आपको करना यह है कि इसको सही से देखना है। हाँ, अगर अच्छा लगता है तो इसको लाइक भी कर सकते हैं आप। लाइक और शेयर जरूर करें जिससे कि ये करंट अफेयर की क्लास आगे भी चलती रहे। आज की करंट अफेयर की पहली न्यूज देखने से पहले एक सूचना हमारी टीम की तरफ से आपके लिए है। अगर आप बीओ का फुल कोर्स अभी भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी फुल कोर्स 1500 में। और जो टेस्ट सीरीज है वो केवल पाँच सौ रुपये में आपको दी जा रही है, इसमें 20 टेस्ट हैं। इसकी पूरी जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट UPPSCtarget.com को लॉग विजिट कर सकते हैं, वहां पे अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं या फिर हमको मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं 6307281212 पर पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। आज की पहली न्यूज, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक। वैश्विक प्रति, प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक जो 2020 है ये जो जारी किया गया है, इसमें भारत की जो रैंकिंग है उसमें सुधार हुआ है और इसमें प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। ये जो सूचकांक है किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये सूचकांक इंस्टीट्यूट बिजनेस स्कूल के जरिए द्वारा जारी किया जाता है और इसमें सहयोग किया है गूगल और अडेको ग्रुप ने। पिछली बार जब ये सूचकांक जारी हुआ था तो इसमें टाटा ग्रुप ने इसका सहयोग किया था, इस बार अडेको ग्रुप इसमें मदद कर रहा है। इंसीड बिजनेस स्कूल, ये ध्यान रखिएगा। अगर इस सूचकांक में देखा जाए कि क्या मापा जाता है तो इसमें देखा जाता है कि कोई देश या शहर किस प्रकार प्रतिभा का विकास करते हैं और उन्हें आकर्षित करते हैं और उन्हें रोके रखने में कितना कामयाब रहते हैं। यानी कि कोई भी शहर में ये कितनी गुणवत्ता है, इसी के आधार पर ये सूचकांक तैयार किया जाता है। भारत की बात अगर हम करें तो 8 स्थानों के सुधार के साथ भारत इस सूचकांक में 72वें स्थान पर पहुंच गया है। पिछले वर्ष इसका जो स्थान था इस सूचकांक में वो 80वां स्थान था और इस बार ये 72वें स्थान पर पहुंच गया है। 132 देशों को इसमें शामिल किया गया और जो शीर्ष पे 3 देश हैं उनका नाम इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। स्विट्जरलैंड प्रथम स्थान पर है, अमेरिका द्वितीय स्थान पर है और सिंगापुर जो है यहाँ पर ये थर्ड स्थान पर है। तो ये 3 याद रखिएगा। और भारत की जो रैंकिंग है वो 72 है, ये भी आपको याद रखना है।
मध्य व दक्षिण एशिया क्षेत्र में देखें तो कजाकिस्तान, भारत और श्रीलंका, ये तीन देश जो हैं ये टॉप पर हैं। नंबर वन मध्य एशिया और यहाँ पर दक्षिण एशिया, मध्य और दक्षिण एशिया क्षेत्र में कजाकिस्तान है और सेकंड स्थान पर अपना इंडिया है और थर्ड स्थान पर आता है श्रीलंका। तो ये तीन नाम आपको याद रखना है क्षेत्र वाइज अगर आपसे पूछा जाए। इसमें और भी बहुत सारी बातें की गई। तो भारत की सबसे बड़ी चुनौती की बात की गई तो इसमें यही है कि प्रतिभाओं को आकर्षित करना और उन्हें यहाँ पर बनाए रखना ये भारत के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। भारत को इसमें आकर्षित करने में बावनवां और बनाए रखने में पंचानवेवां स्थान मिला है। आकर्षित करने में 92 और बनाए रखने में पंचानवेवां स्थान मिला है। वैसे टोटल जो रैंकिंग देखी जाए तो ये बहत्तरवीं है। चलिए अगली न्यूज देखते हैं। ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति ये कौन बनी है? तो ये बनी है, इनका नाम जो है कटरीना सकेला रोपोलू। कटरीना सकेला रोपोलू, कटरीना से याद रखिएगा, ये ग्रीस की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है। ये है कटरीना सकेला रोपोलू। ये पहले जो क्या थी ये भी हम यहाँ पर बात करेंगे, और अभी ये जो राष्ट्रपति बनी है इसके पहले कौन राष्ट्रपति थे ये भी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि ये तेरहवीं राष्ट्रपति ये होंगी ग्रीस की, वैसे ये तेरहवीं राष्ट्रपति होंगी, लेकिन अगर फीमेल की बात करें तो ये फर्स्ट राष्ट्रपति होंगी। तेरह मार्च 2020 को ये पदभार ग्रहण कर लेंगी, ठीक है। और इसके पहले जो वहां के राष्ट्रपति थे उनका नाम क्या था ये आपको पता है क्या? वहां के इस समय अभी जो मौजूदा राष्ट्रपति हैं उनका नाम है प्रोकोपिस पावलोपोलोस। प्रोकोपिस पावलोपोलोस इनका नाम है और मार्च में इनका कार्यकाल पावलोपोलोस का समाप्त हो रहा है, तब ये पद भार वहां पे ग्रहण करेंगी। इसके पहले ये पेशे से देखा जाए तो ये न्यायाधीश हैं, तिरसठ साल की अभी हैं, तिरसठ वर्षीय हैं और न्यायाधीश के पद पर यानी उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के पद पर ये वहां पर कार्य कर रही थी। इस सूचकांक में ये सॉरी ये गलत कुछ न्यूज है यहाँ पर, सॉरी बस ये न्यूज यही है, वो स्लाइड गलत आ गई थी। ग्रीस की अगर हम बात करें कि ग्रीस की स्थिति क्या है तो ग्रीस की स्थिति आपको देखना जरूरी है। इजिप्ट देखिए यहाँ पर है ये, और ये किस महाद्वीप में है आपको ये बताना है कमेंट करके, क्योंकि ये बहुत सरल प्रश्न है, कोई कठिन नहीं है। इसकी सीमा किस किस देश से मिलती है, तो देखिए यहाँ पर इसकी सीमा लीबिया से मिल रही है, इसके इधर साउथ में सूडान है, अगर नॉर्थ में जाएंगे तो मेडिटेरियन सी है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए इधर रेड सी है, इधर इसकी सीमा कहाँ से मिल रही है, यहाँ पे देखिए ये जॉर्डन है, जॉर्डन से इसकी सीमा मिल रही है, ठीक है ना। और ये देखिए सऊदी अरब है। जो गाजा पट्टी का विवाद है, देखिए गाजा पट्टी यहीं पर है, यहाँ पर देखिए ये गाजा पट्टी दिखाई जा रही है ना, तो ये गाजा पट्टी इस जगह पे है, यानी इजिप्ट के पास में ही है। और ये नील नदी इजिप्ट से होकर बहती है, ये नील नदी देखिए यहाँ से बह के इधर जा रही है। कैरो जो है ये यहाँ की राजधानी है। स्वेज कनाल का जो उत्तरी सिरा है, देखिए यहाँ पर ये पूरा वो ये घुसा हुआ धसा हुआ भाग है, तो यहाँ पे सिनाई ये प्रायद्वीप पड़ता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये रेड सी हो गया। इसकी पूरी स्थिति आपको मैं इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि ये ऐसा एक पोर्शन है मैप का जहां से बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा। कटरीना सकेला रोपालू की अध्ययन के साथ साथ हमने ये भी सारा कुछ देख लिया। चलिए अगली न्यूज हम देखते हैं। भारत के सबसे प्रदूषित शहर कौन से हैं, ये एक रिपोर्ट आई है। ये रिपोर्ट जो जारी की गई है वो ग्रीन पीस इंडिया नामक एनजीओ ने जारी की है। इस एनजीओ का नाम आपने पहले भी सुना होगा। इस रिपोर्ट के अनुसार झारखंड का जो झरिया शहर है ये भारत का सबसे प्रदूषित शहर है और जो धनबाद है ये भारत का सेकंड सबसे पॉल्यूटेड सिटी है। तो झारखंड की ही दोनों शहर हैं जो प्रथम स्थान पर हैं। उसके बाद की स्थिति और भी गंभीर है। यूपी के इसमें छह शहर शामिल हैं। दस जो सबसे टॉप पॉल्यूटेड सिटी हैं भारत के, उसमें छह शहर यूपी के हैं। देखिए, एक तो देखिए यहाँ पे नोएडा, नोएडा उत्तर प्रदेश का है, गाजियाबाद है तीसरे चौथे स्थान पर ये हो गया, पांचवें पे अहमदाबाद गुजरात आता है, फिर बरेली आ जाता है छठे स्थान पर, सातवें स्थान पर इलाहाबाद उत्तर प्रदेश है ना। अब देखिए यहाँ पर इलाहाबाद भी पोल्यूटेड सिटी में आ रहा है, जबकि कोई इतना बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया वहां पर वैसा नहीं है। फिर आता है मुरादाबाद, ये देखिए ये भी यूपी का है, और फिर फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश का। तो फिरोजाबाद में तो कांच का जो चूड़ियों का व्यवसाय है ये बहुत ज्यादा है, चूड़ियां यहाँ बनती हैं, इसके कारण से भी हो सकता है। लेकिन इलाहाबाद की सातवीं पोजीशन समझ में नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये बरेली, इलाहाबाद, मुरादाबाद, फिरोजाबाद और यहाँ पे नोएडा और गाजियाबाद, ये छह सिटी जो हैं ये यूपी के हैं, जो टॉप टेन पॉल्यूटेड सिटी हैं उनकी लिस्ट में ये अपनी जगह बनाने में कामयाब हुए हैं। इसमें हम लोगों का भी योगदान है, वहां के रहने वाले लोगों का, अपने शहर का ख्याल नहीं रखते हम हर तरीके से, तो ये इंपॉर्टेंट है। अगर देखा जाए कि सबसे कम प्रदूषित शहर पूरे भारत में कौन है, तो एक है लुंगलेई शहर, ये मिजोरम का है। लुंगलेई शहर, ये लुंगलेई शहर जो है ये मिजोरम में है, ये सबसे कम पोल्यूटेड शहर है पूरे भारत का, ठीक है। और ग्रीन पीस इंडिया ने जो इसमें डेटा यूज किया है वो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का डेटा इसमें इस्तेमाल इसने किया है। अगली न्यूज है, लोकतंत्र सूचकांक जारी किया गया है। तो लोकतंत्र सूचकांक में भारत की स्थिति क्या है ये हम देखेंगे और ये कौन जारी करता है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट जो है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट EIU इसको कहते हैं, इसने इसको जारी किया है। वर्ष 2019 के लिए ये जो सूचकांक है वो जारी हुआ है। एक साल पिछला सूचकांक इसमें जारी होता है, जैसे 2020 में ये जारी किया जा रहा है, 22 JANUARY को ये जारी किया गया है 2020 को, तो ये जो सूचकांक है ये 2019 का है जो जारी किया गया है। भारत इस सूचकांक में 10 स्थान नीचे फिसल गया है। पहले इसकी जो रैंक होती थी इकतालीसवीं होती थी, अब इक्यानवीं हो गई है, फिफ्टी वन रैंक इसकी हो गई है। ये ऐसा क्यों हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। सूचकांक में गिरावट का जो मुख्य कारण है वो नागरिक स्वतंत्रता में गिरावट आना है। भारत में माना जा रहा है कि नागरिक स्वतंत्रता में गिरावट आई है। धारा 370 का हटाया जाना, नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी सीएए और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी, इनके खिलाफ जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, इस सूचकांक में गिरावट के मुख्य कारणों में से ये तीन कारण हैं। बहुत बड़े स्तर पर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, तो जो आंकड़े एकत्र किए गए, जो सर्वे किए गए, उनमें यह पाया गया कि यहाँ पर नागरिक स्वतंत्रता में गिरावट हो रही है, क्योंकि ये आंकड़े हमारे आपके बीच से ही निकाले जाते हैं, तो जैसे विचार आएंगे उसी तरह से आंकड़े इकट्ठा होंगे। इसी कारण से भारत की जो रैंक है वो 10 स्थान पीछे पहुंच गई, 41 से ये 51 पे पहुंच गई। ध्यान रखिएगा, 2006 में जब से ये सूचकांक जारी हो रहा है, 2019 का जो भारत का अंक है वो निम्नतम अंक है, निम्नतम स्कोर भारत ने किया है 6.9। इसके पहले 2018 में देखा जाए तो भारत का जो स्कोर था वो 7.23 था और इस बार भारत का स्कोर 6.9 आ गया है। इसी कारण से इसमें 10 स्थान की गिरावट हो गई है। तो ठीक है, जो चीज हो रही है आपको इस पे क्या विचार रखते हैं वो अलग बात है, लेकिन ऐसे सूचकांक जब गड़बड़ होते हैं तो भारत सबसे बड़ा लोकतंत्र और उसमें अगर ऐसा हो रहा है तो थोड़ा सा चिंता का विषय तो जरूर है। गुयाना बना जी सेवेंटी सेवन समूह का अध्यक्ष। 2020 के लिए ये दक्षिण अफ्रीका अमेरिकी देश है गुयाना, तो दक्षिण अमेरिकी देश गुयाना को इसका अध्यक्ष बनाया गया है जी सेवेंटी सेवन समूह का। जी सेवेंटी समूह जो सेवेंटी सेवन समूह है ये क्या है, इसको हम जानेंगे। 2019 में जो इसका अध्यक्ष था वो फिलिस्तीन, फिली, फिलिस्तीन था। कौन था? फिलिस्तीन। याद रखिएगा, फिलीपींस नहीं, फिलिस्तीन। फिलिस्तीन इसका अध्यक्ष था और अब बना दिया गया है गुयाना। दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ये 2019 के लिए था और गुयाना बनाया गया है 2020 के लिए। जी सेवेंटी सेवन जो समूह है ये एक सौ चौंतीस देश इसमें शामिल हैं, एक सौ चौंतीस देशों का समूह है, विकासशील देश हैं इसमें, ये ध्यान रखिएगा कि कैसे देश हैं इसमें, विकासशील देश हैं और इनका अंतर सरकारी समूह है ये। भारत भी इस समूह का सदस्य है। तो 134 देशों का, वो भी डेवलपिंग कंट्रीज का, ये ध्यान रखिएगा, डेवलपिंग कंट्रीज का ये क्या है, अंतर सरकारी समूह है। जी सेवेंटी सेवन की जो स्थापना है ये 1964 में हुई थी। 77 विकासशील देशों ने मिलकर उस समय इसकी स्थापना की थी, इसलिए इसको जी सेवेंटी सेवन के नाम से जाना जाता है, जबकि सदस्य देशों की संख्या अब 134 हो गई है। यह समूह साझा आर्थिक सहयोग के लिए कार्य करता है। अगर आपसे स्टेटमेंट देके ये बात पूछी जाए तो ये बात सही है। गुयाना की स्थिति अगर हम देखें तो गुयाना दक्षिण अमेरिका में स्थित एक देश है। ये नॉर्थ हिस्से में देखिए, ये देखिए यहाँ पर ये गुयाना है। इसकी जो सीमा है ये सूरीनाम, इधर वेनेजुएला और इधर ब्राजील से मिलती है, ठीक है ना। और ये गुयाना कंट्री है।
ठीक है, गुयाना की राजधानी क्या है, कैपिटल क्या है, ये आप हमको अगर पता है तो बताएंगे, नहीं तो खोज कर बताएंगे। कैपिटल आपको बतानी है। इसके अलावा जरा हम देख लेते हैं जो अमेरिकी दे, दक्षिण अमेरिकी देश हैं, कौन कौन से देश तट पर हैं। ठीक है, तो देखिए ये वेनेजुएला तट पर है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, दूसरा ये कोलंबिया है, तीसरा यहाँ पर आगे हम आते हैं, ये यहाँ पर ये पेरू है। ठीक है, यहाँ पर आएंगे तो ये चिली है, और यहाँ पर आएंगे तो ये देखिए अर्जेंटीना है, यहाँ पे उरुग्वे है, यहाँ पे आएंगे तो ये ब्राजील है ही है, और ये सुरीनाम है, और ये फ्रेंच गुयाना है। एक गुयाना है यहाँ पर और एक फ्रेंच गुयाना है, ये दोनों ध्यान रखिएगा, और ये वेनेजुएला हो ही गया। तो इस तरीके से ये सारे कंट्री हो गए, है ना। और ये गैलापागोस आइलैंड पूछा जाता है तो उसकी स्थिति यहीं पर है, ये देखिए यहाँ पर शो की जा रही है। तो इस तरीके से जब आप मैप देखिए तो हर चीज हर तरफ से देखने की कोशिश करिए कि कैसे कैसे प्रश्न बनते हैं जो पूछे जाते हैं, तो आप उसको तैयार कर लिया कीजिए। तो ये गुयाना बन गया है अध्यक्ष, याद रखिएगा, हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए। अब वन लाइनर जो है ये इंपॉर्टेंट है, जो उसको हम देख लेते हैं आज का। पहला वन लाइनर है, 23 JANUARY को किस महान स्वतंत्रता सेनानी की जयंती मनाई जाती है? तो ये सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाती है। तो 23 JANUARY 1897 को इनका जन्म हुआ था, और इनका जन्म हुआ था उड़ीसा में, कटक पड़ता है ना, तो ब्रिटिश भारत के कटक में हुआ था, उड़ीसा में। भारत के निजी क्षेत्र के किस बैंक ने एटीएम से कार्डलेस निकासी की सुविधा शुरू की है? तो ये बैंक है आईसीआईसीआई। आईसीआईसीआई में इसमें कितने आई है कितने सी है मैं भूल जाता हूँ। इसमें क्या सुविधा होती है, एक ऐप आप डाउनलोड करते हैं और उस ऐप में एक आप अस्थाई पिन जनरेट कर लेते हैं और उस पिन को ऐप में एक्सेस कर लेते हैं, एक्टिवेट ये हो जाता है। फिर आप वहां पे जाते हैं तो बिना एटीएम कार्ड के आपको बीस हजार रुपये तक इसमें सुविधा दी जाती है पैसे निकालने की। एटीएम कार्ड नहीं है तब भी आप, क्योंकि कैशलेस एंट्री आपकी हो गई है तो आप वो निकाल सकते हैं। और कई अन्य बैंक कर रहे हैं, लेकिन ये बड़ा बैंक है इसलिए इसकी चर्चा हो रही है, हो सकता है पूछा जाए। हाल में किस प्रकार, किस सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना शुरू की है? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। अगर किसान किसी दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं तो किसान लोगों को उसके अंतर्गत लाभ दिया जाएगा। मेरा गला बिल्कुल सही नहीं है, मैं बोलने में बिल्कुल असमर्थ हूँ, लेकिन ठीक है, ये कमिटमेंट है तो ये चलता रहता है। अगली और अंतिम न्यूज है, किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में दो छप्पन पदकों, इसमें अठहत्तर स्वर्ण पदक भी शामिल हैं, के साथ में चैंपियंस ट्रॉफी जो जीती है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स की चैंपियन ट्रॉफी किस राष्ट्र ने जीती है, किस राज्य ने जीती है? तो ये राज्य है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य ने जो अभी खेलो इंडिया यूथ गेम्स चल रहे थे उसमें यूथ गेम्स चैंपियंस ट्रॉफी जीती है, Khelo India youth game champion trophy. तो ये कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र, याद रखिएगा। तो ये आपको कैसा लगता है बताइएगा। कहीं कहीं मेरे गला फंसने के कारण आज दिक्कतें आपको आई हैं, लेकिन आप परेशान ना हो, ये सही हो जाएगा। और बिल्कुल मना है बोलना, लेकिन अब ये सुबह का क्लास जो है ये एक्चुअली डेली का होता है, इसलिए इसको हम लोग करते हैं। Thank you, thank you very much.